Joshimath में भूधसाव को लेकर चिंता हो रही थी कि क्या इस बार जो चारधाम की यात्रा है वो समय सीमा पर शुरू हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्या तैयारियां रहेंगी। इस बात को लेकर वहां के जो गवर्नर हैं गुरमीत सिंह, वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से सोमवार देर रात को मिले और जो यात्रा की तैयारियां चल रही हैं उनका ब्यौरा भी उन्होंने उनको दिया। दरअसल जो जानकारी वहां से आ रही है, ये जानकारी भी प्रशासन ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को दी है कि अभी भी सत्तर प्रतिशत जो वहां का जनजीवन है वो सामान्य है और साथ में जो आसपास के जो क्षेत्र हैं, चाहे वो औली हो या फिर बद्रीनाथ हो, उनका जो, जो वहाँ का जो रास्ता जो वहाँ जा रहा है वो सामान्य तौर पर पूरे जो मार्ग हैं वो खुले हुए हैं। साथ में ये भी जानकारी दी गई क्योंकि एक आठ सदस्यों की जो टीम है वो केंद्र ने गठित की थी कि वहां पर एक्सपर्ट्स जाएं और वो पता लगाएं कि जोशीमठ में जो भूधसाव हो रहा है क्या उसका असर जो है वहां पर किसी तरह पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। इसे लेकर जो अभी कमेटी है उसकी रिपोर्ट की भी जो अभी बात है वो हो रही है, उसकी रिपोर्ट के आने की भी प्रतीक्षा की जा रही है। उत्तराखंड ने चार धामों के खोले जाने के जो कपाट हैं वहाँ के जो खोले जाने हैं उनकी जो डेट्स हैं वो अनाउंस कर दी हैं। जानकारी के मुताबिक इस साल गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के कपाट बाईस अप्रैल को खोले जाएंगे। साथ में केदारनाथ धाम के कपाट जो हैं छब्बीस अप्रैल को खोले जाएंगे और बद्रीनाथ के धाम के जो कपाट हैं वो सत्ताईस अप्रैल को खोले जाएंगे। जो प्रशासन है उसने अपनी तैयारियां पूरी कर दी हैं। उत्तराखंड प्रशासन ने इस बारे में जो यकीन है वो केंद्रीय गृह मंत्री को भी दिलाया है। नई दिल्ली से Neeta Sharma, NDTV India के लिए।